बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह के हुक्म से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज हम आए हैं एक और न्यू रेसिपी के साथ। आज मैं बनाने लगी हूँ चिकन पोटा मसाला। कढ़ाई बनाएंगे, बहुत ही मज़े और बहुत आसान तरीके से बनाऊंगी। आप यकीन करें कि इतने मज़े का ये सालन बनता है। रेसिपी को आपने बिल्कुल एंड तक देखना है। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है, जिस जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली हर वीडियो आपको बहुत आसानी से मिले। तो चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले कढ़ाई में आधा कप मैंने ऑयल डाल दिया है। ऑयल जैसे ही गर्म हुआ तो इसमें एक चम्मच भर के मैंने फ्रेश लहसुन का पेस्ट डाल दी है। लहसुन का पेस्ट डालने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स करूँगी और लहसुन की खुशबू आने तक हम इसका वेट करेंगे। लहसुन का कलर बहुत ज़्यादा आपने डार्क ब्राउन नहीं करना, बिल्कुल लाइट सा हम ब्राउन करेंगे। बहुत मज़े की ये कढ़ाई बनती है, तो इस वजह से आज हम इसको कढ़ाई में बना रहे हैं जी। तो आप ये देख सकते हैं कि लहसुन का कलर जो है वो बिल्कुल लाइट ब्राउन हो गया। अब मैं इसमें शामिल कर दूँगी एक कप के करीब टमाटो प्यूरी। मैं फ्रेश टमाटो प्यूरी इस्तेमाल कर रही हूँ, आप मार्केट वाली भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास टमाटो प्यूरी नहीं है तो आप चार अदद टमाटर लेके उनको छोटा छोटा बारीक बारीक काट के आप वो इसमें ऐड कर दें। ये डालूँगी, डालने के बाद थोड़ा सा इसको मिक्स करूँगी। मिक्स करने के बाद जैसे ही थोड़ा सा इसका ऑयल ऊपर आना स्टार्ट होगा तो हम इसमें मज़े के मसाले शामिल कर देंगे। बिल्कुल सिंपल तरीके वाले अपने मसाले इसमें शामिल करने हैं जो आप आम रूटीन में घर में इस्तेमाल करते हैं। जिसमें सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ धनिया पाउडर एक चम्मच, आधे चम्मच मैं इसमें नमक डाल रही हूँ टेस्ट के बराबर, आधा चम्मच मैं इसमें शामिल कर दूँगी हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधी चम्मच मैं इसमें शामिल कर दूँगी लाल मिर्च पाउडर। मसाले जो हैं वो मैंने थोड़े से कम शामिल किए हैं, आप अपनी मर्ज़ी से मसाले कम और ज़्यादा कर सकते हैं जितने आपको पसंद है। मसाले की आपने अच्छी तरह से बुनाई करनी है जब तक ऑयल ऊपर आना स्टार्ट ना हो जाए। मसाला की सही पहचान ये है कि जैसे ही आपके मसाले का ऑयल ऊपर आता है तो आप समझ जाएं कि आपका मसाला अच्छी तरीके से कुक हो गया है। जो भी आप खाना बनाते हैं उसको अगर आप दिल से बनाएंगे तो आप यकीन करेंगे आपका सालन इतने मज़े का बनता है। चाहे बहुत कम चीज़ों से बनाएं लेकिन दिल से बनाते हुए हर चीज़ में थोड़ी सी अगर मेहनत करेंगे आप तो आपका सालन बहुत ही लाजवाब बनेगा। थोड़ी सी मैंने इसमें काली मिर्ची और हाफ चम्मच के करीब सालन मसाला डाल दिया है। ये दोनों मसाले डालने के बाद इसको मिक्स किया और ऑयल ऊपर आना स्टार्ट हो गया। यहाँ पे चूल्हे की फ्लेम को स्लो करके मसाले की ओर भुनाई करते हैं। दूसरी तरफ ये मैंने पोटे ले लिए हैं और साथ ही में थोड़ी सी कलेजी ली है, एक से दो अदद कलेजी से ज़्यादा पोटे हैं, तकरीबन आधा किलो के करीब। अच्छी तरह से पहले मैंने इनको वॉश किया। वॉश करने के बाद इसका जो भी गंद वगैरह, जो चर्बी वगैरह थी वो निकाल के फिर इसकी कटिंग मैंने कर दी है। मसाला जो है अच्छी तरीके से तैयार हो गया। अब पोटे इसमें शामिल कर सक देंगे। और मैंने जो है एक पोटे में से तकरीबन तीन पीस की हैं। आप पीस अपने मर्ज़ी से भी कर सकते हैं, कम बड़े छोटे ये आप अपनी मर्ज़ी से ले सकते हैं। ये डालने के बाद अब आपने अच्छी तरह से इसकी करनी है भुनाई और तकरीबन आपने 10 से 15 मिनट मज़ीद इसकी भुनाई करनी है चूल्हे की फ्लेम को नॉर्मल रखते हुए। इसी के साथ आप सबसे रिक्वेस्ट है, जिस जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो आपको बहुत आसानी से मिल जाए। और अगर वीडियोस पसंद आ जाती हैं तो प्लीज़ लाइक और शेयर भी ज़रूर किया कीजिए।
यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाले की मैं भुनाई अच्छी तरीके से कर रही हूँ और ये इनका कलर चेंज हो गया। इसका मतलब है कि अभी ये तकरीबन फिफ्टी परसेंट से सिक्सटी परसेंट तक ये रहते हैं अभी और इसमें गलेंगे ये, क्योंकि ये थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेते हैं। तो इस वजह से अब मैं इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर दूँगी। तकरीबन एक कप के करीब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। मुझे बहुत ज़्यादा इसकी पतली ग्रेवी नहीं चाहिए, मुझे शोरबा नहीं, मुझे इसकी गाढ़ी गाढ़ी ग्रेवी चाहिए। तो इस वजह से एक कप पानी बहुत होगा। अगर आपने थोड़ा सा पतला शोरबा करना है तो आप थोड़ा सा पानी और इसमें ऐड कर सकते हैं। एक कप पानी डालने के बाद दोबारा से मैंने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है और यहाँ पे ये थोड़ा सा बकाया रह गया था, वो भी ऐड कर दिया। अब इसके ऊपर ढक्कन दे के हम इसको अच्छी तरह से पकने के लिए रख देंगे। जब पोटे अच्छे तरीके से गल जाएंगे तो फिर मुलाकात होती है। जी तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तकरीबन बीस मिनट हो गए हैं। हमारा जो सालन है वो बिल्कुल तैयार हो गया है। बहुत ज़्यादा मज़े की खुशबू आ रही है, आप यकीन करें। यहाँ पे मैंने एक पोटा लेके चेक किया तो अच्छे तरीके से गल गया था। अच्छी तरह से मैं इसको कर रही हूँ मिक्स। और अब यहाँ पे ढेर सारा हरा धनिया मेरे पास है, मैं हम वो डाल देंगे। यहाँ पे आप हरी मिर्ची भी ऐड कर सकते हैं। ये डालने के बाद दोबारा से मैं इसको मिक्स करूँगी। यहाँ पे चूल्हे की फ्लेम को मैं कर दूँगी ऑफ़। चूल्हे की फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद आपने अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेना है। आप ये देख सकते हैं माशाल्लाह से कितना अच्छा लग रहा है। अब यहाँ पे मैं प्लेट में सर्व करके आपको फ़ाइनल लुक दिखाती हूँ। जी तो ये है इसकी फ़ाइनल लुक। मज़ेदार चिकन पोटा कढ़ाई जो है वो मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से और बहुत कम चीज़ों से बनाई है जो कि आपके घर में मौजूद होती हैं। रेसिपी को आपने ज़रूर ट्राई करना है। ट्राई करके मुझे कमेंट्स में बताना है कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। आज के लिए इतना ही। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।